हर्मोनियम कौन सी कंपनी का सबसे बेस्ट होता है गीतानजली, पॉलन कंपनी, सुरोकार, पालेताना या फिर पैरिस का या जर्मन रीड का कौन सा हर्मोनियम हमें खरीदना चाहिए जो हमारी गाईकी को सपोर्ट करेगा और इन सब में से बेस्ट कौन सा है वो हमें बताईए तो पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि कौन सा आपके लिए एक बहतरीन आर्मोनियम होगा और क्या कंपनी वाकई माटर करती है या रीड माटर करती है, सौर माटर करता है क्या मैटर करता है हमें लेने के लिए आप पूरा वीडियो देखिए और जानेगे घर बैठे निशुलक संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें एक बहतरीन मोबाइल अप्लिकेशन जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी करनाटक और बॉलिवोड संगीत सीख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा तो डाउनलोड कीजिए ये अप्लिकेशन और घर बैठे सीखिए संगीत रियाज आप से याद पिया की आए हराम याद पिया की आए ये दुख सहान जाए ये दुख सहान जाए राम याद पिया की आए याद पिया की आए बड़े खुलाम अलेख खान साब की गाई हुई है बहुत बहतरीन ठुमरी है उन्हीं की कमपोजिशन है तो आई ये बात करते हैं गीतानजली, पॉलन कंपनी, पालेताना, सुरोकार या फिर बीना, अमरेत इतनी सारी कंपनी के हर्मोनियम है जब हम खरीदने जाते हैं तो इतना कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा लेन तो कौन-कौन सी बाते हैं जिनका हमें खयाल रखना होता है इनको हमें मद्दे निज़र रखना है, जब हमें एक नया हर्मोनियम खरीदने जाते हैं देखे, जब आप एक कौई नया फोन खरीदने जाते हैं, तो आप उसकी सारी स्पेसिफिकेशनस देखते हैं, आप अपना budget देखते हैं, फिर आप थोड़ा company पे भी trust करते हैं, भई हमारी कोई favorite company है, अब हमें उसी में जाना है, या फिर वो company जादा popular है, एक brand बन जाता है, है ना, तो ये सारी ही चीज़ें harmonium के साथ भी लागू होती है, कि जाहिर बात है, कई बड़े-बड़े brand names भी हैं, तो हम अधिकतर तो क्या करते हैं, specifications छोड़के सिर्फ brand name पर focus करते हैं, कि यार ये पॉल ना, company का harmonium मतलब तो अच्छा ही होगा, ले ही लेते हैं, या पालेताना का है, तो अच्छा ही होगा, सुरोकार का है, अमरित का है, नेगी का है, है ना, ये बड़ी-बड़ी company'ा हैं, और बड़ी-बड़ी आपने artist को देखा है, जैसे हरियरन साब हैं, गीतांजली का harmonium लेके बैठे हुए हैं, खांसाब घुलाम अली जी हैं, अगर उनके पास Paul harmonium है, Paul का harmonium है, तो हम हम बड़े influence भी हो जाते हैं, है ना, जैसे marketing नहीं होती है, ये phones की, कि किसी फलाँ actor से करवा दिया, एक phone का ad, किसी फलाँ actor से करवा दिया, दूसरे phone का ad, तो हम बड़े यूं हो जाते हैं, और यार वो वाला phone तो रनवीर सिंग के पास है, हमें भी वही लेना है, है ना, जबकि actually मैं ऐसा होता नहीं, वो branding है, ठीक है, वो advertisement है, जो वो लोग कर रहे हैं, सेम कहीं कहीं हार्मोनियम की ऐसे ads तो नहीं बनते हैं, ये glamorous, लेकिन हाँ, ये हमारे जो कलाकार हैं, बड़े-बड़े, ये जब उसका इस्तमाल करते हैं, तो हम थोड़ा सा attract हो जाते हैं, मगर मैं फिर भी यही कहूंगा, कि बहुत अची चीज़ है, ये attraction लाजमी है, क्योंकि वो लोग जो इस्तमाल करने तो जाहिर है, अच्छा होगा, तो ही इस्तमाल कर रहे हैं उसको, है ना, वो ऐसा fake publicity के लिए तो use में लाते नहीं हैं, लेकिन फिर भी, आपको अपनी जरूरत अनुसार harmonium पहचान ना आना चाहिए, ऐसा न हो कि आपकी जरूरत उतनी नहीं हैं और आप जादा खर्च कर दें, मैं बस इतना चाहूंगा कि ये थोड़ा सा एहतियात आप बढ़ते हैं, अब क्या होता है कंपनियां तो मैंने बता दी, एक तो आता है brand name, ठीक है कि इतने बड़े-बड़े brands है, तो हम उसको देखके हर्मोनियम खरीदे है दूसरा आता है हमारा budget हर्मोनियम आप देखें तो 5000 में भी आ जाता है, और वही हर्मोनियम आपको 50-60,000 में भी मिल सकता है, ये range इतनी जादा है हम लोग सोचते हैं, यार 50-60,000 का हर्मोनियम पर आता है, और मैं यहां तक कहूंगा, लाखों तक का हर्मोनियम आता है हैना, लोग खरीदते हैं और available हैं और बनते हैं हर्मोनियम ऐसे भी हैना, depend करता है कि आप किस company का ले रहे हैं और कौन सी quality का ले रहे हैं तो पहली बात तो budget आता है ठीक है, बजट में मैं आपको यही सला दूँगा कि आप अगर बिगनेर हैं, आपने अभी-भी सीखना शुरू किया है, तो 5,000 वाला हर्मोनियम आपके काम का नहीं है, ये तो मैं हमेशा से, मैंने किसी को सला नहीं दिया और ना मेरे पिताजी किसी को सला देते हैं कि 5,000 वा इसके अलावा अगर मैं कोई दूसरा लेना चाहो तो ऐसा नहीं कि ये पुराना हो गया, ये बेकार है, ये यूज में नहीं आएगा, या इसमें कोई अपडेट्स नहीं आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है, तो एक बार का इन्वेस्टमेंट है, तो आप 5,000 तो हर्मनियम का यूज करता है, 20,000 से अगर आपका उपर का बजट जा रहा है, आप लेना चाहते हैं, तो that's fancy, मैं यही कहूँगा कि आपके पास बहुत पैसा है, तो आप खर्च कर सकते हैं, तो बात अलग है, आपका बजट अच्छा है, तो आप ले सकते हैं, महेंगे हर्मन आता भी होगा, आता भी होगा, तो शायद नॉर्मल वाले आ भी जाते होंगे, जो दूसरी कंपनीज के हैं, अच्छी एच्छी कंपनीज के नहीं आते होंगे, तो 15-20,000 ये minimum बजट होना चाहिए, आपका इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए, पंदरा से नीचे हो सकता है, सम रीड लाइन होती है, 5-6,000 वाले हार्मोनियम में सिंगल रीड होती है, गाईकी के लिए किस प्रकार का हार्मोनियम खरीदें, वो मैंने एक वीडियो दिया था, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो देखिएगा, तो आपको लाइव दिख जाएं क्योंकि वो वैसे यूजएं थ्रो तो नहीं कहूंगा, यूजएं थ्रो तो खैर कहना घलत होगा, पर हां, वो लोकल हर्मोनियम है, उनका इतना ज्यादा गाईकी के साथ कुछ लेना देना नहीं और कुछ अच्छी क्वालिटी नहीं है, तो इसलिए वो लोग खरीते हैं, आराम से 3 read line का harmonium आजाएगा, 3 read line किसे कहते हैं, वो मैं आपको थोड़ी दिर में दिखा देता हूँ, मेरा harmonium 3 read line है, मैं आपको खोल के बता दूँगा, तो आपको दिख जाएगा, वैसे तो मैंने कई harmoniums बताए हुए भी हैं, पहले भी दिखाए हुए हैं, और photo वगेरा भी देखी रहे हैं आप स्क्रीम पे, तो मेरे खैल से वो जरूरत नहीं पड़ेगी आपको harmonium देखने की, ऐसा ही देखेगा ये, तो 3 read line हो सकता है, अच्छा हो तो, उससे जादा उपर जाने की ज़रूरत नहीं, अंजिली के harmonium बड़े अच्छे आते हैं, मैं जो personal prefer करता हूँ, वो सुरोकार और पालिताना को खरता हूँ, क्योंकि वो बहुत melodious read मुझे लगती है, personally, है ना, लेकिन वो यही है, वो लोग custom made है, आपको उनको order देना पड़ता, तब आप ज़रूर ले सकते हैं, उनको, है ना, तो यही कुछ खास-खास बाते हैं, और left coupler होना चाहिए, और आपका जो knobs होते हैं, उनका ऐसा कुछ लेना देना नहीं है, वो knobs अपको, अच्छा हर्मोनियम लोग है, तो बाकि आटोमेटिकली जो सारी चीज़े हैं, अच्छी ही मिलेगी, है ना, तो ऐसा कुछ नहीं है, company मत देखिए, आप एक अच्छा ये जो हर्मोनियम का मने, जो specifications बताएं, वो देखिए, थ्री रीड लाइन हो, बहुत बढ़िया, टू रीड लाइन हो, चलेगा, 15-20,000 के अंदर का आपका हर्मोनियम बहतरी नहीं आ सकता है, उससे जादा उपर मत जाईए, और नीचे मत जाईए, कोई उससे असर नहीं आएगा, बहतरी नहीं हर्मोनियम आ जाएगा, अब कलकॉटा का हर्मोनियम लें की normal body का हर्मोनियम लें, ये भी एक सवाल रहता है, कलकॉटा का हर्मोनियम जो है, वो environment depend है, है ना, environment पर depend करता है, वो क्या चल पाएगा की नहीं चल पाएगा scale changer भी क्योंकि कलकता बॉड़ी ही होता है जिसको हम English अभी कहते है moisture चाहिए नमी चाहिए उसके लिए राजस्थान में जैसे की मुश्किल है वो harmonium चलना है ना बहुत मुश्किल आती हवा लेकिन हाँ आप यह कर सकते हैं कि अगर वो permanent AC में रहता है आपका जो एरिया है जहां आप रहते हैं या जो आप जिस हालात में रहते हैं वो ऐसा है कि आप आराम से उसको AC में रख सकते हैं तो मेरे ख्याल से फिर कोई दिक्कत नहीं वो चल जाएगा ना लेकिन रूम टेमप्रेशर में वो हर्मोनीम नहीं चलता है मौिश्चर चाही रहता क्योंकि Olivier बंगाल में ठीचलल 條ста में पानी है तो इसली वो चल जाता है caught में और शाल चाहें बहरी the आर्मोनी में आप ले सकते हैं तो बस ऐसी देखते रहें संगीत प्रोबावल्ड का वीडियो आए गेस मैं आप कि थोड़ी बहुत मदद कर पाया हूं बाकर आप हमारे वाटसप नमबर के संपर कीजिए ओनलाइन क्लास जोइन कीजिए और वहां भी मैं आपकी और मदद कर सब्सक्राइब करें इस चैनल को भी करें कमेंट्स में आप क्या देखना चाहते हैं और नया से नया शुक्रिया